नमस्कार मित्रों आईए सुनते हैं रूसी कहानी मनुस्स का जीवन आधार क्या है जिसके लेखक है लेव तोल स्थोय और इस कहानी का हिंदी अनवाद किया है मूनसी प्रेमचन ने माधो नामक एक चमार जिसके न घर था न धरती अपनी इस्त्री और बच्चों सहित एक जोपड़ी में रहकर मेहनत मजदूरी द्वारा पेट पालता था मजदूरी कम थी अन महिगा था जो कमाता था खा जाता था सारा घर एक ही कंबल ओड़कर जाडों के दिन काटता था और वह कंबल भी फट कर तार तार रह गया था पूरे एक वर्स से वह इस विचार में लगा हुआ था कि दूसरा वस्त्र मोल ले पेट मार मार कर उसने तीन रुपए जमा किये थे और पांच रुपए पास के गाउवालों पर आते थे एक दिन उसने यह विचारा कि पांच रुपए गाउवालों से उगाह कर वस्त्र ले आऊँ वह घर से चला गाउव में पहुँचकर वह पहले एक किसान के घर गया किसान तो घर में नहीं था उसकी स्त्री ने कहा कि इस समय रुपए मौजूद नहीं फिर दे दूँगी फिर वह दूसरे के घर पहुचा वहा से भी रुपए ना मिला फिर वह बनिये की दुकान पर जाकर वस्त्र उधार मांगने लगा बनिया भूला हम ऐसे कंगालों को उधार नहीं देते काउन पीछे पीछे फिरे जाओ अपनी राह लो वह निराज होकर घर को लाउट पड़ा राह में सोचने लगा कितने अचरज की वात है कि मैं सारे दिन काम करता हूँ उस पर भी पेट नहीं भरता चलते समय स्त्री ने कहा था कि वस्त्र अवस्त लाना अब क्या करूँ कोई उधार भी तो नहीं देता किसानों ने कही दिया अभी हाथ खाली है फिर ले लेना तुम्हारा तो हाथ खाली है पर मेरा काम कैसे चले तुम्हारे पास घर पसू सब कुछ है मेरे पास तो यह सरीर ही सरीर है तुम्हारे पास अनाज के कोठे भरे पड़े है मुझे एक एक दाना मोल लेना पड़ता है साथ दिन में तीन रुपए तो किवर रोटी में खर्च हो जाते है क्या करूं कहा जाओं हे भगवान सोचता हुआ मंदिर के पास पहुचकर देखता क्या है कि धर्ती पर कोई स्वेत वस्तु पड़ी है अंधेरा हो गया साफ ना दिखाई देता है मादों ने समझा कि किसी ने इसके वस्त्र छीन लिये हैं मुझसे क्या मतलब ऐसा ना हो इस जगडे में पढ़ने से मुझ पर कोई आपत्ती खड़ी हो जाए चल दो थोड़ी दूर गया था कि उसके मन में पस्तावा हुआ मैं कितना निर्दई हूँ कहीं या बेचारा भूपों न मर रहा हो कितने सर्म की बात है कि मैं इसे इस दसा में छोड़ चला जाता हूँ वह लौट पड़ा और उस के पास जाकर खड़ा हो गया पास पहुचकर माधो ने देखा कि वह मनुझ से भला चंगा जवान है केवल सीथ से दुखी हो रहा है उस मनुझ की आख भर कर देखना था कि माधो को उस पर दया आ गई अपना कोट उतार कर भूला यह समय बातें करने का नहीं यह कोट पहल और मेरे संग चलो मनुझ का सरीर स्वक्ष मुख दयालू हाथ पाँ सो डौल थे वह प्रसंद बदन था माधो ने उसे कोट पहना दिया और बोला मित्र अब चलो बातें पीछे होती रहेंगे मनुझ ने प्रेम भाव से माधो को देखा और कुछ न भूला माधो तुम बोल इसके सहारी चलो मनुझ माधो के पीछे पीछे हो लिया माधो तुम कहा रहते हूँ मनुझ मैं यहां का रहने वाला नहीं माधो मैंने भी यही समझा था क्योंकि यहां तो मैं सबको जानता हूँ तुम मंदिर के पास कैसे आ गए मनुझ यहां मैं नहीं बतला सकता माधो क् मनुस्य ठग प्रतीत ना होता था पर अपना पता कुछ नहीं बताता था माधो ने सोचा अवस इस पर कोई बड़ी विपत्ती पड़ी है बोला भाई घर चलकर जरा आराम करो फिर देखा जाएगा दोनों वहाँ से चल दिये राह में माधो विचार करने लगा मैं तो वस्त्र लेने आया था यहाँ अपना भी देबाइठा एक नंगा मनुस साथ है किया यह सब बातें देखकर मालती प्रसंद होगी कदापी नहीं मगर चिंता ही क्या है दया करना मनुस से का परम धर्म है उधर माधो के इस्त्री मालती उस दिन जल्दी जल्दी लकड़ी काटकर पानी लाई फिर भोजन बनाया बच्चों को खिलाया आप खाया पती के लिए भोजन अलग रखकर कुर्ते में टाका लगाती हुई या विचार करने लगी ऐसा ना हो बनिया मेरे पती को ठग ले वह बड़ा सीधा है किसी से चल नहीं करता बालक भी उसे फसा सकता है आठ रुपए बहुत होते हैं इतने रुपए में तो अच्छे वस्त्र मिल सकते हैं पिछली सरदी किस कष्ट से कटी जाते समय उसे देर हो गई थी परन्तु क्या हुआ अब तक उसे आजाना चाहिए था इतने में आहट हुई मालती बाहर आई देखा कि माधो है उसके साथ नंगे सिर एक मनुस्य है माधो का कोट उसके गले में पड़ा है पती के हाथों में कोई गठरी नहीं है वह सर्म से सिर जुकाई खड़ा है यह देखकर मालती का मन निरासा से व्याकुल हो गया उसने समझा कोई ठाग है तेउरी चढ़ा कर खड़ी हो देखने लगी क्यों वह क्या करता है माधो बोला यदि भूजन तयार हो तो ले आओ मालती जल कर राक हो गई कुछ न बोली चुपचाप वही खड़ी रही माधो ताड़ गया कि इस्तरी क्रोधागरी में जल रही है माधो क्या भूजन नहीं बनाया मालती क्रोध से हाँ बनाया है परन्तु तुम्हारे वास्ते नहीं तुम तो वस्त्र मोल लेने गए थी यह क्या किया अपना कोट भी दूसरे को दे दिया इस ठग को कहां से ले आए यहां कोई सदावरत थोड़े ही चलता है माधो मालती बस बस बिना सोचे समझे किसी को बुरा कहना उचित नहीं है पहले पूछ तो लो कि यह कैसा मालती पहले यहां बताओ कि रुपए कहां फेंके माधो यह लो अपने तीनो रुपए गाउवालों ने कुछ नहीं दिया मालती रुपए लेकर मेरे पास संसार भर के नंगे लुच्चों के लिए भोजन नहीं है माधो फिर वही बात पहले इस से पूछ तो लो क्या कहता है मालती बस बस फूछ चुकी मैं तो विवाही करना नहीं चाहती थी तुम जो खर खूव हो माधो ने बहुतेरा समझाया वह एक न मानी दस वर्ष के पुराने जगड़े याद करके बकवात करने लगी यहां तक कि क्रूद में आकर माधो की जाकेट फार डाली और घर से बाहर जाने लगी पर रास्ते में रुख गई और पती से भूली अगर यह भला मानस होता तो नंगा न होता भला तुम्हारी भेट इससे कहां हुई माधो बस यही तो मैं तुमको बतलाना चाहता हूँ यह गाओ के बाहर मंदिर के पास नंगा बैठा था भला विचार तो कर यह रितु बाहर नंगा बैठने की है देवगती से मैं वहाँ जा पहुचा नहीं तो क्या जाने यह मरता या जीता हम क्या जानते हैं कि इस पर क्या विपत्ती पड़ी है मैं अपना कोट पहना कर इसे यहां ले आया हूँ देख क्रोध मत कर क्रोध पाप का मूल है एक दिन हम सबको यह संसार छोड़ना है मालती कुछ कहना चाहिती थी पर मनुस्य को देख कर चुप हो गई वह आखे मूंदे गुटनों पर हात रखे माउं धारन की ये इस्तिर बैठा था माधो प्यारी क्या तुम में इस्वर का प्रेम नहीं यह वचन सुन मनुस्य को देख कर मालती का चित तुरंत पिखल गया जट से उठी और भोजन लाकर उसके सामने रख दिया और भूली खाईए मालती की यह दसा देख कर मनुस्य का मुखार विंद खिल गया और भा हसा भोजन कर लेने पर मालती भूली तुम कहां से आये हो मनुस्य मैं यहां कर रहने वाला नहीं मालती तुम मंदिर के पास किस प्रकार पहुँची मनुस्य मैं कुछ नहीं बता सकता मालती क्या किसी ने तुम्हारा माल चुरा लिया मनुस्य किसी ने नहीं परमेश्वर ने यहां दंड दिया है मालती क्या तुम वहां नंगे बैठे थे मनुस्य हाँ सीद के मारे ठिटुर रहा था माधों ने देखकर दया की कूट पहना कर मुझे यहां ले आया तुमने तरस खाकर मुझे भोजन खिला दिया भगवान तुम दोनों का भला करे मालती ने एक कुर्ता और दे दिया रात को जब वह अपने पती के पास जाकर लेटी तो यह बाते करने लगी मालती सुनते हो मालती अन तो चुक गया कल भोजन कहा से करेंगे सायद पडोसिन से मांगना पड़े मालती जीएंगे तो अन भी कहीं से मिल ही जाएगा मालती वह मनुस अच्छा आदमी मालूम होता है अपना पता क्यों नहीं बतलाता मालती हम आउरों को देते हैं पर हमको कोई नहीं देता माधो ने इसका कुछ उत्तर नहीं दिया मुह फेर कर सो गया प्राता काल हो गया माधो जागा बच्चे अभी सोई पड़े थी मालती पडोसन से अन मांगने गई थी अजनभी मनुस भूम पर बैठा आकास की ओर देख रहा था परन्तु उसका मुख अब प्रसन था माधो मित्र पेट रोटी मांगता है सरीर वस्तर अतेव काम करना आवस्चक है तुम कोई काम जानते हो मनुस मैं कोई काम नहीं जानता माधो अभ्यास बड़ी वस्तु है मनुस यदि चाहे तो सब कुछ सीख सकता है मनुस मैं सीखने को तयार हूँ आप सिखा दीजिए माधो तुम्हारा नाम क्या है मनुस मैकू माधो भाई मैकू यदि तुम अपना हाल सुनाना नहीं चाहते तो ना सुनाओ परन्तु कुछ काम अवस्च करो जूते बनाना सीख लो और यहीं रहो मैकू बहुत अच्छा अब माधो ने मैकू को सूत बाटना उस पर मोम चढ़ाना जूते सीना आदी काम सिखाना सुरू कर दिया मैकू तीन दिन में ही ऐसे जूते बनाने लगा मानो सदा से चमार का ही काम करता रहा हूँ वह घर से बाहर नहीं निकलता था बोलता भी बहुत कम था अब तक वह केबल एक बार उस समय हसा था जब मालती ने उसे भोजन कराया था फिर वह कभी नहीं हसा दिरे दिरे एक वर्स बीद गया चारों और धूम मज गई कि माधो का नौकर मैकू जैसे पक्के मजबूत जूते बनाता है दूसरा कोई नहीं बना सकता माधो के पास बहुत काम आने लगा और उसकी आमदनी बहुत बढ़ गई एक दिन माधो और मैकू बैठे काम कर रहे थे कि एक गाड़ी आई उसमें से एक धनी पुरुस उतर कर जूपड़े के पास आया मालती ने जट से किवार खूल दिये वह भीतर आ गया माधो ने उठकर प्रणाम किया उसने ऐसा सुन्दर पुरुस पहले कभी नहीं देखा था वह स्वयम दुबला था मैकू और भी दुबला और मालती तो हड़ियों का पिंजरा थी या पुरुस तो किसी दूसरे ही लोग का वासी जान पड़ता था लाल मोह, चवणी छाती, तनी हुई गर्दन मानो सारा सरीर लोहे से बना हुआ है पुरुस तुम में उस्ताद काउन है? माधो, हुजूर मै पुरुस चमडा देखा कर तुम यह चमडा देखते हूँ? माधो, हाँ हुजूर पुरुस तुम जानते हूँ कि यह किर्जात का चमडा है? माधो, माराज यह चमडा बहुत अच्छा है पुरुस, अच्छा मूर्ख कहीं का तुमने सायज ऐसा चमडा कभी नहीं देखा होगा पुरुस, अच्छा तुम इसका बूट बना सकती हूँ माधो, हाँ हुजूर बना सकता हूँ पुरुस, हाँ हुजूर की बात नहीं समझ लू कि चमडा कैसा है और बनवाने वाला काउन है यदि साल भर के अंदर कोई टांका उखड गया अथवा जूते का रूप बिगड गया तो तुझे बंदी खाने जाना पड़ेगा नहीं तो दस रुपए मुजूरी मिलेगी माधो ने माईकू की और कनखेईों से देखकर धीरे से पूछा कि काम लेलू उसने कहा, हाँ लेलू माधो नाप लेने लगा पुरुस देखो नाप ठीक लेना बूट छोटा ना पड़ जाए माईकू की तरब देखकर यह काउन है माधो मेरा कारीगर पुरुस माईकू से हो हो देखो बूट एक वर्स चलना चाहिए पूरा एक वर्स कम नहीं माईकू का उस पुरुस की और ध्यानी नहीं था वह किसी और ही धुन में मस्त बैठा हस रहा था पुरुस क्रोध से मूर्क बात सुनता है की हसता है देखो बूट बहुत जल्दी तयार करना देर ना होने पाए बाहर निकलते समय पुरुस का मस्तक द्वार से टकरा गया माधो बोला सिरह की लोहा केवार ही तोड़ डाला था मालती बोली धनवान ही बलवान होते हैं इस पुरुस को यमराज भी हात नहीं लगा सकता और की तो बात ही क्या है उस आदमी के जाने के बाद माधो ने मैकू से कहा भाई काम तो ले लिया है कोई जगड़ा न खड़ा हो जाए चमड़ा बहमूल है और यह आदमी बड़ा क्रोधी है भूल ना होनी चाहिए तुम्हारा हात साफ हो गया है बूट तुम काट दो सी मैं दूंगा मैकू भूट काटने लगा मालती नित्य अपने पती को भूट काटते देखा करती थी मैकू की काट देखकर चकराई कि यह कर क्या रहा है सायद बड़े आदमियों के भूट इसी प्रकार काटे जाते हों यह विचार कर चुप रह गई मैकू ने चमडा काट कर दोपहर तक स्लीपर तयार कर लिए माधो जब भूजन करके उठा तो देखता क्या है कि भूट की जगह स्लीपर बने रखे हैं वह घबरा गया और मन में कहने लगा इस मैकू को मेरे साथ रहते एक वर्स हो गया ऐसी भूल तो उसने कभी नहीं की आज इसे क्या हो गया उस पुरुस ने तो बूट बनाने को कहा था इसने तो स्लीपर बना डाले अब उसे क्या उत्तर दूँगा ऐसा चमडा और कहा से मिल सकता है मैकू से मित्र यह तुमने क्या किया उसने तो बूट बनाने को कहा था न अब मेरे सिर के बाल न बचेंगे यह बाते हो ही रही थी कि द्वार पर एक आदमी ने आकर पकारा मालती ने किवार खोल दिये यह उस धनी आदमी का वही नवकर था जो उसके साथ यहां आया था उसने आते ही कहा राम राम तुमने बूट बना तो नहीं डाले माधो हाँ बना रहा हूँ नवकर मेरे स्वामी का देहान थो गया अब बूट बनाना व्यर्थ है माधो अरे नवकर वह तो घर तक भी पहुँचने नहीं पाए गाड़ी में ही प्रान त्याग दिये स्वामनी ने कहा है कि उस चमडे के स्लीपर बना दू माधो प्रसन्न होकर या लो स्लीपर आदमी स्लीपर लेकर चलता बना माधो को माधो के साथ रहते रहते च्छै वर्ष बीत गए अब तक वह केवल दो बार हसा था नहीं तो चुपचाब बैठा अपना काम किये जाता था माधो उस पर रती प्रसन्न था और डरता रहता था कि कहीं भाग न जाए इस भाई से फिर माधो ने उससे पता वता कुछ नहीं पूछा एक दिर मालती चूले में आग जला रही थी बालक आगन में खेल रहे थी माधो और मैकू बैठे जूते बना रहे थे कि बालक ने आकर कहा चाचा मैकू देखो वह इस्तरी दो लड़कियां संग लिये आ रही है मैकू ने देखा कि एक इस्तरी चादर ओड़े चोटी चोटी कन्याई संग लिये चली आ रही है कन्याओ का एक सा रंग रूप है भेद केवल यहा है कि उनमें एक लंगडी है बूड़ी भीतर आई तो माधो ने पूछा माई क्या काम है उसने कहा इन लड़कियों के जूते बना दू माधो बोला बहुत अच्छा वह नाप लेने लगा तो देखा कि माई कू इन लड़कियों को इस प्रिकार ताक रहा है मानो पहले कहीं देखा है बूड़ी इस लड़की का एक पाउन लुझा है एक नाप इसका ले लो बाकी तीन पैर एक जैसे हैं ये लड़कियां जुड़वा है माधो नाप लेकर यह लंगड़ी कैसे हो गई क्या जन्म से ही ऐसी है बूड़ी नहीं इसकी माता नहीं इसकी टांग कुचल दी थी मालती तो क्या तुम इनकी माता नहीं हो बूड़ी नहीं भेन ना इनकी माता हूँ ना सम्मंधी ये मेरी कन्याई नहीं मैंने इन्हें पाला है मालती तिस पर भी तुम इन्हें बड़ा प्यार करती हो बुढ़ी प्यार क्यों न करूँ मैंने अपना दूद पिला पिला कर इन्हें बड़ा किया है मेरा अपना भी बालक था परन्तु उसे परमात्मा ने ले लिया मुझे इनके साथ उससे भी अधिक प्रेम है मालती तो ये किसकी कन्याई है बुढ़ी छै वर्स हुए कि एक सप्ताह के अंदर इनके माता पिता का देहान थो गया पिता की मंगल के दिन मिरत्ती हुई माता की सुक्रवार को पिता के मरने के तीन दिन पीछे ये पैदा हुई इनके माबाप मेरे पड़ोसी थे इनका पिता लकड हारा था जंगल में लकडियां काटते काटते वरक्ष के नीचे दब कर मर गया उसी सपताह में इनका जन्म हुआ जन्म होते ही माता भी चलबसी दूसरे दिन जम मैं उससे मिलने गई तो देखा कि बेचारी मरी पड़ी है मरते समय करवट लेते हुए इस कन्या की टांग उसके नीचे दब गई गाउवालों ने उसका दाह कर्म किया इनके माता पिता रंक थे कवड़ी पास ना थी सब लोग सोचने लगे कि कन्याव को कौन पाले उस समय वहां मेरी गोद में दो महिने का बालक था सब ने यही कहा कि जब तक कोई प्रवंध ना हो तुम ही इनको पालो मैंने इन्हे समाल लिया पहले पहल मैं इस लंगडी को दूद नहीं पिलाया करती थी क्योंकि मैं समझती थी किया मर जाएगी पर फिर मुझे इस पर दया आ गई और इसे भी दूद पिलाने लगी उस समय पर मात्मा की किरपा से मेरी छाती में इतना दूद था कि तीनों बालकों को पिला कर भी बह निकलता था मेरा बालक मर गया ये दोनों पल गई हमारी दसा पहले से अब बहुत अच्छी है मेरा पती एक बड़े कार खाने में नवकर है मैं इन्हें प्यार कैसे न करूँ ये तो मेरा जीवन आधार है यह कहकर बूड़ी ने दोनों लड़कियों को छाती से लगा लिया मालती सत्य है मनुष माता पिता के बिना जी सकता है परन्तु ईस्वर के बिना जीता नहीं रह सकता ये बाते हो रही थी कि सारा जोपड़ा प्रकासित हो गया सब ने देखा कि मैकू कोने में बैठा हस रहा है बूढ़ी लड़कियों को लेकर बाहर चली गई तो मैकू ने उठकर माधो और मालती को प्रणाम किया और बोला स्वामी अब मैं विदा होता हूँ परमात्मा ने मुझ पर दया की यदि कोई भूल चूख हुई हो तो छमा करना माधो और मालती ने देखा कि मैकू का सरीर तेजो मैं हो रहा है माधो दंडवत करके बोला मैं जान गया कि तुम साधारन मनुस्य नहीं अब मैं तुम्हे नहीं रख सकता ना कुछ पूछ सकता हूँ केवल यह बता दो कि जब मैं तुम्हे अपने घर लाया था तो तुम बहुत उदास थे जब मेरी इस्त्री ने तुम्हे भोजन दिया तो तुम हसे जब वह धनी आदमी भूट बनवाने आया था तब तुम हसे आज लड़कियों के संग भूड़ी आई तब तुम हसे यह क्या भेध है तुम्हारे मुख पर इतना तेज क्यों है मैकू तेज का कारण तो यहाँ है कि परमात्मा ने मुझ पर दया की मैं अपने कर्मों का फल भोग चुका इस्वर ने तीन बातों को समझाने के लिए मुझे इस मुरत्यू लोक में भेजा था तीनों बातें समझ गया इसलिए मैं तीन बार हसा पहली बार जब तुम्हारी इस्ट्री ने मुझे भोजन दिया दूसरी बार धनी पुरुष के आने पर तीसरी बार आज बूड़ी की बात सुनकर माधो परमेश्वर ने यह दंड तुम्हे क्यों दिया था वे तीन बाते कौन सी हैं मुझे भी बतलाओ मै कूँ मैंने भगवान की आग्या ना मानी थी इसलिए यह दंड मिला था मैं देवता हूँ एक समय भगवान ने मुझे एक इस्त्री की जान लेने के लिए मृत्यू लूक में भेजा जाकर देखता हूँ कि इस्त्री अतिदुरवल है और भूमी पर पड़ी है पास तुरंत की जनमी दो जुड़वा लड़कियां रो रही है मुझे यमराज का दूद जान कर वह बोली मेरा पती विरक्ष के नीचे दव कर मर गया है मेरे ना बहन है ना माता इन लड़कियों का कौन पालन करेगा मेरी जान ना निकाल मुझे इन्हें पाल लेने दी बालक माता पिता बिना पल नहीं सकता मुझे उसकी बातों पर दया आ गई यमराज के पास लओ टाकर मैंने नवीदन किया कि महराज मुझे इस्त्री की बाते सुनकर दया आ गई उसकी जड़वा लड़कियों को पालने वाला कोई नहीं था इसलिए मैंने उसकी जान नहीं निकाली क्योंकि बालक माता पिता के बिना पल नहीं सकता यमराज भोले, जाओ, अभी उसकी जान निकाल लो और जब तक ये तीन बाते ना जान लोगे कि मनुस में क्या रहता है मनुस को क्या नहीं मिलता मनुस का जीवन आधार क्या है तब तक तुम स्वर्ग में आने न पाऊगे मैंने मृत्ति लूक में आकर इस्तिरी की जान निकाल ली मरते समय करवट लेते हुए उसने एक लड़की की टांग को चल दी मैं स्वर्ग को उड़ा परन्तु आन्धी आई मेरे पंख उखण गए और मैं मंदिर के पास आगिरा अब माधो और मालती समझ गए कि मैंकू कौन है दोनों बड़े प्रसंद हुए कि अहो भाग हमने देवता के दर्सन किये मैंकू ने फिर कहा जब तक मनुष सरीर धर्म नहीं किया था मैं सीद गर्मी भूख प्यास का कष्ट ना जानता था परन्तु म्रत्य लोक में आने पर प्रगट हो गया कि दुख क्या वस्तू है मैं भूख और जाड़े का मारा मंदिर में घुसना चाहता था लेकिन मंदिर बंद था मैं हवा की याड में सबक पर बाइट गया संध्या समय एक मनुष स्याता दिखाई दिया म्रत्य लोक में जन्म लेने पर यह पहला मनुष था जो मैंने देखा था उसका मुख ऐसा भ्यांकर था कि मैंने नेत्र मूंद लिये उसकी ओर देख न सका वह मनुष यह कहे रहा था कि इस्त्री पुत्रों का पालन पोसन किस भाती करें वस्त्र कहां से लाएं इत्यादी मैंने विचारा देखो मैं तो भूख और सीथ से मर रहा हूँ यह अपना ही रोना रो रहा है मेरी कुछ सहायता नहीं करता वह पास से निकल गया मैं निरास हो गया इतने में मेरे पास लवटाया अब दया के कारण उसका मुख सुन्दर दिखने लगा माधू वह मनुष से तुम थे जब तुम मुझे घर लाए मालती का मुख तुमसे भयंकर था क्योंकि उसमें दया का लेस मात्र ना था परन्तु जब वह दयालू होकर भोजन लाई तो उसके मुख की कठोरता जाती रही तब मैंने समझा कि मनुष में तत वस्तु प्रेम है इसी लिए पहली बार हसा एक वर्स पीछे वह धनी मनुष बूट बनवाने आया उसे देखकर मैं इस कारण हसा कि बूट तो एक वर्स के लिए बनवाता है और यह नहीं जानता कि संध्या होने से पहले मर जाएगा तब दूसरी बात का ग्यान हुआ कि मनुष जो चाहता है सो नहीं मिलता और मैं दूसरी बार हसा छै वर्स पीछे आज यह बूड़ी आई थी तो मुझे निश्चय हो गया कि सब का जीवन आधार पर मातमा है दूसरा कोई नहीं इसलिए तीसरी बार हसा मैकूर प्रकास सवरूप हो रहा था उस पर आँख नहीं जमती थी वह फिर कहने लगा देखो प्राणी मात्र प्रेम द्वारा जीते हैं केवल पोषण से कोई नहीं जी सकता वह इस्तरी क्या जानती थी कि उसकी लड़कियों को कौन पालेगा वह धनी पुरुस क्या जानता था कि गाड़ी में ही मर जाऊंगा घर पहुचना कहा कौन जानता था कि कल क्या होगा कपड़ी की जरूरत होगी की कफन की मनुस्व सरीर में मैं केवल इस कारण जीता बचा कि तुमने और तुम्हारी इस्त्री ने मुझसे प्रेम किया वे अनात लड़किया इस कारण पली कि एक बुढ़ी ने प्रेम बस होकर उन्हें दूथ पिलाया मतलब यहा है कि प्राणी केवल अपने जतन से नहीं जी सकते प्रेम ही उन्हें जिलाता है पहले मैं समस्ता था कि जीवों का धर्म केवल जीना है परन्तु अब निश्चय हुआ कि धर्म केवल जीना नहीं किन्तु प्रेम भाव से जीना है इसी कारण पर मात्मा किसी खोया नहीं बतलाता कि तुम्हें क्या चाहिए बलकि हर एक को यही बतलाता है कि सब के लिए क्या चाहिए वह चाहता है कि प्राणी मात्र प्रेम से मिले रहे मुझे विश्वास हो गया कि प्राणों का आधार प्रेम है प्रेमी पुरुस परमात्मा में और परमात्मा प्रेमी पुरुस में सदैव निवास करता है सारांस यहाँ है कि प्रेम और उपर में स्वर में कोई भेद नहीं यह कहकर देउता स्वर्ग लोग को चला गया